हाली में तीन क्रिमिनल लौ नहीं बिल लेकर आए गई है आई जानती हैं मुनके रूप बारे में विस्तार से कि क्या क्या नए कानून आये हैं और किस किस कानून के अंडर आये है पहला आया है इंडियन पीनल कोड जिसमें पहले 511 धार आये थी लेकिन अमेंडमेंट होने के बाद अब उसमें 356 धाराए होगी 175 धारों में बदला हुए हैं आठ नहीं धाराए जोड़ी गई है और 22 धारों को खत्म कर दिया गया है अब हम देखते हैं वो अपराज जिनकी सजा से जुड़ा हुआ है ये एक्ट इस बिल में IPC के बहुत सारे प्रावधान शामिल किये गए हैं लेकिन सजा के तोर पर कम्यूनिटी सर्विस का एक नया प्रावधान जोड़ा गया है राजदरों अब कोई अपराद नहीं है लेकिन देश की एकता अखंडता को नुकसान पहुचाना एक नया अपराद है अगर कोई भी नागरित देश की अखंडता यानि कि यूनिटी को नुकसान पहुचाएगा तो इस काम को आतंकवाद की श्रीणी में गिना जाएगा यानि कि इसको टेररिजम की श्रीणी में गिना जाएगा इस बिल में छोटे मोटे संगटित हमलों को भी गंभीर अपराद की श्रीनी में गिना जाएगा यानि कि petty offenses कुछ थे उनको भी अब इसमें mean offense में गिना जाएगा जाती, धर्म या विचार धरा के अधार पर पाच या पाच से जादा लोगों के सम्हू दुआरा की गई हत्या में उम्र कैद या फासी हो को सम्हू किसी लोग किसी इनसान को जाती, धर्म या अपनी किसी रूडता की वज़े से मार देता है तो उसकी सजा उम्र कैद होगी या फासी होगी साथ ही जुर्माना भी देना पड़ेगा नियाए सहिता के इस प्रावधान को मॉब लिंचिंग से जोड़ कर देखा जा रहा है इसके बाद बारी आती है नागरिक सुरक्षा दुइत्ते सहिता बिल की ये रिप्लेस करेगा CRPC को जिसमें 484 धाराय थी नहीं सहिता में अब 533 धाराय होगी CRPC की 160 धाराव को बदल दिया गया है बिल में 9 धाराय जोड़ी गई है और 9 धाराव को खत्म कर दिया गया है ये कानून गिरफतारी अभियोग और जमानत से जुड़ा हुआ है नए प्रस्तावित कानून में यदि किसी अपराध में आरोपी को 7 साल या उससे ज़ादा की सजा होनी है तो उस केस में फॉरंसिक जाच आने वारे है अगर किसी ओफिंस की पनिश्मेंट 7 यह उससे ज़ादा होगी तो उस केस में कोई फॉरंसिक एविडेंस या उसकी फॉरंसिक इन्वेस्टिगेशन अब रेगुलेट कर दी गई है उसको आनिवारे कर दिया गई फॉरंसिक टीम घटना स्थल पर अपनी समूची कारेवाई की वीडियो रिकॉर्डिंग भी करेगी जो फॉरंसिक टीम जो भी मतलब जाएगी वहाँ पर जो भी वो मनलब की एविडेंस कलेक्ट करेगी उसके पूरी वीडियो रिकॉर्डिंग होगी केस का ट्रायल पूछताच और प्रोसेडिंग डिजिल्टल तरीके से भी किया जा सकेगा यानि साशरीर मौजुद रहने के जरूरत नहीं अगर कोई नहीं यहाँ पा रहा है तो वो वीडियो कॉलिंग पर भी कोट में अपनी अपिरियंस दे सकता है अगर कोई आरोपी अपने केस से भाग रहा है और उसे निकट भविशे में अरेस्ट करने के कोई उम्मीद नहीं दिख रही है तो उसकी अनुपस्ति में भी केस चलाया जा सकेगा और उसे सजदी साथ जा सकेगी अगर कोई अपरादी जान पूछ के court के trial में नहीं आ रहा है और ऐसा कोई प्रावधन भी नहीं लग रहा कि हम उसे future में arrest कर सकते हैं तो court के proceeding चलेगी और उसकी जो punishment होगी वो उसको मिलेगी जाच के लिए handwriting के साथ उंगले के छाप और voice sample भी लिये जा सकेंगे अब ही handwriting expert खाले handwriting चे करते थे लेकिन अब उंगले के छाप यानि के fingerprint और voice sample भी collect किये जाएंगे जाच एंजन्स योसे ये sample उन लोगों से भी ले सकते हैं जिने arrest नहीं किया गया है अब बात करते हैं भारती साक्षिद वित्ते बिल्की ये replace करेगा 1872 के Indian Evidence Act को जिसमें 167 धाराय थी नए कानून में 170 धाराय होगी इसके बाद 30 धारों में बदलाव किया गया है एक नए धारा जोड़ी गई और 5 धाराय निरस्त की गई है ये कानून किसी अपराद के सबूत, convention और तथे से जुड़ा हुआ है नए सहीता डिजिटल रिकॉर्ड को भी डॉक्यूमेंट में जोड़ती है अब अगर कोई डिजिटल रिकॉर्ड है, that will be also included in the document पुराना Evidence Act, Electronic Record को Secondary Evidence में रखता है सहीता ये मांग करती है कि ये रिकॉर्ड प्राइमरी एविडेंस होंगे जो पुराना Evidence Act था, वो Electronic Evidence को किसमें रखता था? Secondary Evidence में रखता था, लेकिन as per the new criminal law बिल अब से ये प्राइमरी एविडेंस में count होगा नहीं सहीता, Secondary Evidence में मौखिक और लिखित Evidence को रखती है पहले मौखिक और जो Written Evidence है वो किसमें आएंगे? Secondary Evidence में आएंगे, मौखिक याने कि Oral, Testimonial नहीं सहीता, सबूतों के पुष्टी करने वाले लोगों के Testimony को भी Second Evidence में रखती है जो हमारे पास Evidence है, जैसे किसी एक्सपर्ट को गुलाते है, यो उस Evidence को कोई Witness होता है और जो उसकी Testimony होगी, अब से उसको Secondary Evidence में रखा जाएगा, ना कि Primary Evidence में नहीं सहीता में, पुलिस कस्टेडी 15 दिनों से ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है अधिक से अधिक 90 दिनों तक कियी जा सकती है, यानि कि जो पुलिस कस्टेडी अभी तक सिर्फ 15 देज की थी अब उसको Maximum to Maximum 90 देज कर दिया गया है आपने कानून जाने, अब समझते हैं कि इन तीन कानों पर आपत्ती क्या है अलग-अलग जगों पर जो अपत्ती सामने हैं यह वह कुछ इस तरह है राजतरों जैसे गंभीर अपराद के लिए सजा खत्म कर दी गई अब राजजरों पर नहीं है, अगर आप इंडिया के integrity unity को destroy करते हैं तो that will be our offense किसी भी अपराद को देश के अखंडता पर हमली की तरह देखा जा सकेगा और उसे आतंगवाद की घटना की तरह देखा जाएगा और अगर आप देश के अगिंस कोई भी offense करते हूँ so that will be counted as terrorism छोटे अपराद और बड़े अपराद का फर्क मिटा दिया गया है ऐसे ही legal updates के लिए आप बने रहें मेरे channel law minds के साथ please like my video share my video and comment on my video and please subscribe my channel thank you so much अगर आपको किसी भी topic से जुड़ी कोई भी legal advice चाहिए वो भी free में तो आप description box में जो legal advice वाला link है महाँपन मेरी website विजिट करके अपनी problem बता सकते है और फिर मैं आपसे connect करूँगे और आपको आपका solution दूँगे और ऐसे ही legal updates के लिए बने रहें मेरे channel law minds के साथ please like my video share my video and comment on my video and please subscribe my channel thank you so much